Hello everyone, my name is Deepak Kumar Chaudhary और आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dream Academy classes में। तो गाइस, काफ़ी दिनों से मैं वीडियो वगैरह अपलोड नहीं कर रहा था, मेरे चैनल से भी क्या कहते हैं एक भी वीडियो अपलोड नहीं हो रही थी। And the reason behind is this कि मेरा शेड्यूल काफ़ी ज़्यादा बिजी था, लेकिन फाइनली अब मैं थोड़ा फ्री हो गया हूँ तो मैं देखता हूँ जितनी भी वीडियो हो सकेगी ट्राई करूँगा कि क्या कहते हैं सारी वीडियो अपलोड हो जाए। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए मूव ऑन करते हैं, ठीक है। गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है कि आपकी दो बुक्स है, एक है flamingo and the second one is Vistas. तो आज हम Class 12 की फ्लेमिंगो का जो फर्स्ट चैप्टर है the last lesson written by Alphonse Daudet, उसको कवर अप करने के लिए जा रहे हैं, ठीक है। चलिए, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, सबसे पहले तो हम अबाउट द ऑथर पढ़ लेते हैं अल्फोंसे डोडेट के बारे में, ठीक है। तो जो अल्फोंसे डोडेट है बेटा, ये एक फ्रेंच नॉवलिस्ट है और ज़्यादातर छोटी मोटी कहानियाँ वगैरह लिखा करते हैं। और आज आप जो पढ़ने के लिए जा रहे हो द लास्ट लेसन, वो भी किसने लिखी है? अल्फोंसे डोडेट ने लिखी है। बेटा इस ये कहानी ना तब लिखी गई थी जब फ्रैंको प्रूशियन वॉर चल रहा था। फ्रैंको प्रूशियन वॉर का मतलब बेटा फ्रांस और जर्मन के बीच में लड़ाई चल रही थी। अब बेटा इस चैप्टर में हुआ क्या है बेटा, इस चैप्टर में हुआ यह है कि जो फ्रांस है और जो जर्मन है बेटा, उन दोनों के आपस में लड़ाई चल रही थी और जो जर्मन है ना बेटा, उसने फ्रांस को हरा दिया। और फ्रांस को हराने के बाद क्या किया बेटा, उसकी दो जगह पे कब्जा कर लिया, एक एल्सेस एंड एक लोरेन, ठीक है। तो वो स्टोरी में हम आगे देखते हैं। और बेटा इसमें दो कैरेक्टर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा, एक है M M L. M M L एक टीचर है बेटा, फ्रेंच लैंग्वेज के टीचर है और 40 सालों से पढ़ा रहे हैं बेटा। कहाँ पे पढ़ा रहे हैं? एल्सेस एंड लोरेन में। और दूसरा कैरेक्टर जो है ना बेटा, वो है हमारा फ्रांस, ठीक है। फ्रांस एक बच्चा है बेटा, ठीक है, around thirteen to fourteen years old है, वैसे एज मेंशन नहीं किए, एक लिटिल बॉय बताया गया है, ठीक है। तो देखिए जो ये स्टोरी है बेटा, स्टोरी की स्टार्टिंग कौन करता है बेटा, फ्रांस ही करता है। बताता है कि ना I started for school very late that morning, ठीक है। कह रहा भैया उस दिन क्या कहता है, मैं काफ़ी लेट उठा, ठीक है। मॉर्निंग में क्या कहते हैं, मैं काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया था स्कूल के लिए और मैं काफ़ी ज़्यादा डरा हुआ था बेटा। ग्रेट ड्रेड का मतलब है डरा हुआ, ठीक है। मैं काफ़ी ज़्यादा डरा हुआ था कि मेरे टीचर एम एम एल मुझे डांटेंगे। और बेटा ऐसा वो क्यों कह रहा है, क्योंकि बेटा वो बताता है कि जो मेरे टीचर है ना एम एम एल, उन्होंने मुझे कहा था कि भैया वो मुझसे क्वेश्चंस पूछेंगे। किसके ऊपर क्वेश्चंस पूछेंगे? पार्टिसिपल्स के ऊपर। अब ये पार्टिसिपल्स क्या होता है, ये कौन सा बवाल है? तो बेटा पार्टिसिपल्स का मतलब होता है, जैसे आप लोग इंग्लिश में टेंस पढ़ते हो ना बेटा, सेम फ्रेंच लैंग्वेज में टेंस को पार्टिसिपल्स कहा जाता है। तो भैया वो बताता है कि मेरे जो टीचर्स है वो मेरे से क्या कहते हैं, पार्टिसिपल्स के ऊपर क्वेश्चन पूछने वाले थे और मुझे पार्टिसिपल्स का पी भी नहीं आता। So that's why I was under the great dread of being scolding by my teacher M M L. इसलिए मैं काफ़ी ज़्यादा डरा हुआ था कि भैया मेरे जो टीचर है एम एम एल वो मुझे काफ़ी ज़्यादा डांटेंगे। और एक पल के लिए मैंने सोचा कि क्यों ना आज मैं बंक मार लूँ, और वैसे भी आज मौसम काफ़ी अच्छा है, सो वार्म सो ब्राइट, आज का मौसम काफ़ी अच्छा है, काफ़ी क्या कहते हैं वेदर भी काफ़ी कूल है भैया। मैंने सोचा कि ना भैया आज क्या कहते हैं बंक मार लेना चाहिए। और वैसे भी मेरे कानों में चिड़िया के चहचहाने की आवाज़ सुनाई दे रही थी। और भैया इन सबसे मन भर गया तो सौ मील चले जाऊँगा। सौ मील क्या है बेटा? सौ मील वो जगह है बेटा जहाँ पे लकड़ी वगैरह काटी जाती है, ठीक है। तो मैं सौ मील चले जाऊँगा, कुछ देर वहाँ पे लकड़ी वगैरह काट लूँगा, कुछ पैसे कमा लूँगा।
और इन सबसे भी मन भर जाएगा तो जो मेरे यहाँ के सोल्जर है, क्रिश्चियन सोल्जर जो है, उनको देख लूँगा ड्रिल करते हुए। तो भैया ये सारी चीज़ें मुझे अपनी ओर अट्रैक्ट कर रही थी। टेम्पटिंग का मतलब होता है बेटा अट्रैक्ट करना, आकर्षित करना। ये सारी चीज़ें मुझे काफ़ी अच्छी लग रही थी एज़ कंपेयर टू पार्टिसिपेंट्स। लेकिन क्योंकि भैया मैंने अपने आप को समझाया, ठीक है, मैंने अपने आप को समझाया कि नहीं नहीं यार ऐसा नहीं करना चाहिए, स्कूल के लिए चल लेते हैं। तो बेटा इसी लाइन से, ये जो लाइन देखी ना मैंने आपको बताया, but I have the strength to resist, इसका मतलब होता है बेटा कि मैंने अपने आप को समझाया। और बेटा इसी लाइन से हमें ये पता चलता है कि ये जो हमारा बच्चा है फ्रांस बेटा, ये अंडरस्टैंडिंग है, ठीक है ना। तो कहता है कि भैया मैंने अपने आप को जल्दी से तैयार किया, कहाँ के लिए, स्कूल के लिए, और मैं स्कूल के लिए रवाना हो गया। कहता है कि जैसे ही क्या कहता है मैं टाउन हॉल के पास पहुंचा, देयर वाज ए क्राउड, ठीक है। कहता है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा क्राउड था। बेटा टाउन हॉल एक मेन पॉइंट मान लो, ठीक है, मैं स्टोरी के एंड में बता दूंगा टाउन हॉल क्या है, क्योंकि इसके पीछे एक ब्रीफ हिस्ट्री है, ठीक है। तो कहता है कि जैसे ही क्या कहता है मैं टाउन हॉल के पास पहुँचा तो काफ़ी ज़्यादा क्या कहते हैं गैदरिंग लगी हुई थी, ठीक है। और वहाँ पे गैदरिंग इसलिए थी क्योंकि वहाँ पे एक बुलेटिन बोर्ड लगा हुआ था। अब बुलेटिन बोर्ड क्या होता है बेटा, bulletin board means notice board, ठीक है, it is just like a notice board. कहता है कि वहाँ पे बुलेटिन बोर्ड लगा हुआ था, और ये जो बुलेटिन बोर्ड है ना, ये बुलेटिन बोर्ड क्या कहते हैं भैया, जब से यहाँ पे लगा है तब से सिर्फ बैड न्यूज़ आई है। पिछले दो सालों से सिर्फ क्या आ रही है, बैड न्यूज़ आ रही है। इसीलिए बेटा इस बुलेटिन बोर्ड को क्या बोला गया है, बैड विल्स भी बोला गया है कि ये जो बुलेटिन बोर्ड है भैया ये क्या कहते हैं, बैड सिंबल है। किस चीज़ का बैड सिंबल है बेटा, क्योंकि पिछले दो सालों से यहाँ पे सिर्फ बुरी खबरें आई है, जैसे कि हम फिर से हार गए, उस कंट्री ने हम पे हमला कर दिया, कमांडिंग ऑफिसर की किसी ने बात नहीं मानी। तो भैया मैं एक पल के लिए वहाँ पे रुका और मैं सोचने लग गया कि what can be the matter now, अब कौन सी बात हो गई, अब कौन सा बवाल हो गया जो यहाँ पे इतनी ज़्यादा भीड़ लगी हुई है। क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि मैं स्कूल के लिए लेट हो रहा था, इसीलिए भैया मैंने उसको इग्नोर करते हुए मैं अपना आगे की ओर चलने लग गया। लेकिन जैसे ही मैं आगे की ओर बढ़ा, ठीक है, पीछे से मुझे एक आवाज़ आती है, और ये आवाज़ किसने दी थी, ब्लैक स्मिथ ने। ब्लैक स्मिथ कौन है बेटा, लोहार, ठीक है। और इस ब्लैक स्मिथ का नाम है वॉक्टर। कहता है कि पीछे से एक ब्लैक स्मिथ जिसका नाम वॉक्टर है, उसने मुझे आवाज़ दी, और वो मुझे, और ये जो ब्लैक स्मिथ था ना, ये अपने अपने अप्रेंटिस के साथ खड़ा था। बेटा अप्रेंटिस का मतलब होता है चेला, या फिर आप, आपकी भाषा में बोलूँ तो अप्रेंटिस का मतलब एक ऐसा इंसान जो किसी के अंडर काम कर रहा हो, ठीक है। तो ये जो वॉक्टर था, जो ब्लैक स्मिथ था, वो अपने चेले के साथ खड़ा था और उसने मुझे पीछे से आवाज़ दी कि हे बब, ठीक है, अरे वो लड़के, डोंट गो सो फास्ट, इतनी जल्दी जल्दी भाग के मत जाओ, तुम टाइम से स्कूल पहुंच जाओगे और जो तुम्हारे टीचर है एम एम एल वो आज तुम्हें नहीं डांटेंगे। क्योंकि भैया मुझे ऐसा लगा कि मैं स्कूल के लिए लेट हो गया हूँ और ये बात उस बंदे को पता चल गई है। किसको पता चल गई है? ब्लैक स्मिथ को। तो वो मेरा मजाक उड़ा रहा है, इसीलिए मैंने उसको इग्नोर करते हुए मैंने भैया गार्डन वाला रास्ता डिसाइड किया कि भैया मैं बगीचे में से भागता हुआ जाऊँगा, और फाइनली मैं क्या कहते हैं स्कूल के स्कूल के पास पहुँच गया। जितनी तेज़ हो सका मैं उतनी तेज़ क्या कहते हैं भागता हुआ यहाँ से गया।
अब बेटा जो हमारा क्या कहते हैं, ये फ्रांस ये बताता है कि जनरली क्या होता था यूजली कि जब मैं स्कूल जाता था ना तो भैया बहुत चहल पहल रहा करती थी। बेटा ग्रेट बसल का मतलब यहाँ पे हसल बसल का मतलब चहल पहल होता है, ठीक है ना। तो कहता है कि जनरली जब मैं स्कूल जाया करता था ना तो काफ़ी ज़्यादा चहल पहल हुआ करती थी, ठीक है। भैया जो स्कूल की गली के बाहर जो चहल पहल होती है ना वो काफ़ी ज़्यादा हुआ करती थी। And the opening and closing of desk, desk के पटकने की आवाज़ आती थी काफ़ी ज़्यादा। और जो बच्चे क्या कहते हैं लेसन रिपीट करते रहते थे यूनिसन। यूनिसन का मतलब क्या होता है बेटा, लाइक मैंने बोला का से कबूतर, आप सारी क्लास एक साथ मिलकर बोलेगी का से कबूतर, इसको कहते हैं यूनिसन, मतलब एक साथ। कह रहा है कि सारे बच्चे जो एक साथ क्या कहते हैं चिल्लाते थे, इतना तेज चिल्लाते थे कि मुझे अपने कानों पे हाथ रखना पड़ता था कि वो बोल क्या रहे हैं, ठीक है। और उन बच्चों को चुप कराने के लिए जो टीचर डंडा बजाते थे, ठीक है, आज वो सारी की सारी आवाज़ें क्या थी, बिल्कुल मिसिंग थी, ठीक है। I had counted on the commission to get on the ठीक, ठीक है। लेकिन फिर भी भैया अब ना काफ़ी ज़्यादा मैं डर भी रहा था कि ये चीज़ें हो क्या रही है, लेकिन मैंने अपने आप को फिर से समझाया और किसी भी तरीके से मैं क्या कहता है आगे की ओर चला, ठीक है। भैया ये सारी चीज़ें ना बिल्कुल जैसे कि हसल बसल ना होना, ठीक है, और क्या कहते हैं बच्चों का तेज तेज ना चिल्लाना, डेस्क की पटकने की आवाज़ ना आना, ये सब बिल्कुल ऐसा लग रहा था जैसे कि मैं संडे के दिन कहाँ गया हूँ, स्कूल आ गया हूँ। इसीलिए बेटा इस चैप्टर में क्या कहते हैं जो हमारा बच्चा है फ्रांस, वो बताता है कि it was like a quiet Sunday morning, कि मेरा स्कूल मुझे कैसा लग रहा था, संडे मॉर्निंग की तरह लग रहा था, ठीक है। थ्रू द विंडो, ठीक है, कह रहा है, कहता है कि मैंने खिड़की से देखा तो मेरे तो ऑलरेडी सारे क्लासमेट्स वगैरह जो थे वो ऑलरेडी अपनी सीट पे बैठे हुए थे, ठीक है। And M M L walking down with his terrible iron, ठीक है। और जो मेरे क्या कहते हैं टीचर्स थे एम एम एल, वो अपने डंडे के साथ इधर उधर घूम रहे थे और उन्होंने वो डंडा अपने आर्म्स में फंसा रखा था। कहता है कि I had to open the door, भैया अब मैं यहाँ तक आया हूँ तो आम सी बात है मुझे दरवाज़ा खोलना पड़ेगा, लेकिन मैं आप लोगों को बता नहीं सकता कि मैं कितना ज़्यादा डरा हुआ था और कितना ज़्यादा मैं ब्लश कर रहा था, मुझे मतलब कितना ज़्यादा मुझे एम्बेरसमेंट फील हो रही थी। बट नथिंग हैपेंड, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। एम एम एल ने मुझे देखा और बड़े ही प्यार से कहते हैं कि go to your place quickly, अपनी जल्दी जल्दी से जाओ, अपनी जगह पे जाके बैठ जाओ लिटिल फ्रांस। तो बेटा ये जो लिटिल है ना, लिटिल का मतलब इसलिए मैंने आपको कहा था कि जो थर्टीन और फोर्टीन ईयर्स का होगा, ठीक है ना। We were beginning without you, हम अभी क्लास स्टार्ट कर देते वो भी तुम्हारे बिना। और मैं एक सरकारी स्कूल के बच्चे की तरह क्या कहते हैं क्लास के अंदर एंटर हुआ और क्या कहते हैं कूदता फांगता जाके अपनी सीट पे जाके बैठ गया, ठीक है। When I had, when I had got a little over, क्योंकि मैं भागता हुआ आया था तो मेरी सांस काफ़ी ज़्यादा फूल गई थी, इसीलिए भैया मैं तो पहले क्लास में जाकर मैं चुपचाप बैठ गया था। और जब मुझे थोड़ा बहुत कंफर्टेबल फील हुआ तो मैंने अपनी मुंडी ऊपर की और मैंने अपने टीचर को देखा एम एम एल को। और जो मेरे टीचर है एम एम एल, वो अपनी ब्यूटीफुल क्या कहते हैं ड्रेस पहन कर आए थे। बेटा ये तो क्या कहते हैं एम एम एल ने ड्रेस पहन रखी थी ना बेटा, इसको एक नाम दिया गया है फाइनेस्ट ड्रेस, ठीक है। तो बेटा इस ड्रेस की खासियत क्या थी, इस ड्रेस की खासियत ये थी बेटा कि जो एम एम एल है ना ये ड्रेस दो ही दिन पहना करते थे।
एक या तो जब उनको किसी बच्चे को प्राइज़ देना होता था और सेकंड जब उनको कहीं पे इंस्पेक्शन के लिए जाना होता था, ठीक है। तो वही चीज़ अभी आगे बताएगा कि जो मेरे टीचर थे उन्होंने ब्यूटीफुल ग्रीन कोट पहन रखा था, फ्रिलेड शर्ट पहन रखी थी, ठीक है बेटा, और एक लिटिल ब्लैक सिल्क कैप जो चारों तरफ से कढ़ाई की होती है। एम्ब्रॉयडर्ड का मतलब होता है बेटा कढ़ाई की हुई, ठीक है। और कहता है कि ना ये ड्रेस वो तभी पहना करते जब या तो उनको कहीं इंस्पेक्शन के लिए जाना होता था या किसी बच्चे को क्या कहते हैं प्राइज़ देना होता था। लेकिन क्या कहते हैं आज उन्होंने ये ड्रेस क्यों पहनी थी मुझे समझ में नहीं आ रहा था। पहले तो क्या कहते हैं मुझे क्लास में जब मैं क्लास के अंदर चला गया तो सबसे पहली चीज़ जो मुझे अनोखी चीज़ दिखी वो यही दिखी। दूसरा मैंने देखा कि मेरा पूरा का पूरा जो स्कूल है ना वो क्या कहते हैं गम में डूबा हुआ और काफ़ी अजीब बिहेव कर रहा है, ठीक है। तो सोलमन का मतलब होता है बेटा गम में डूबा होना या अपसेट रहना, और स्ट्रेंज का मतलब बिल्कुल ही अनबिहेवियर, मतलब आज से पहला कभी ऐसा बिहेवियर आपने ना देखा हो, ठीक है। कह रहा है बट द थिंग्स, लेकिन कह रहा है इन सबसे ज़्यादा क्या कहते हैं जो सबसे ज़्यादा क्या कहते हैं मुझे चीज़ें सरप्राइज़ की वो क्या थी, बैक बेंचेस। कह रहा है कि मेरे पीछे की, भैया मेरी क्लास की जो पीछे की सीट होती थी ना वो हमेशा खाली होती थी, लेकिन आज वहाँ पे क्या कहते हैं गाँव के कुछ ओल्ड विलेजर आके बैठे हुए थे, ठीक है। और उन गाँव के ओल्ड विलेजर में कौन था, सबसे पहले था एक ओल्ड होजर जिसने क्या कहते हैं त्रिकोण, ठीक है, थ्री कॉर्नर हैट पहन रखी थी। गांव के मेयर आए हुए थे, मुखिया, सरपंच, ये सब बेटा आए हुए थे, पोस्ट मास्टर आए हुए थे और कुछ अलग लोग, कुछ दूसरे लोग भी आए हुए थे, ठीक है। और भैया मैं इन सबको देख के काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज़ हो गया, ठीक है। सभी के सभी लोग काफ़ी ज़्यादा सैड लग रहे थे। और जो होजर था बेटा वो अपने साथ एक पुरानी ग्रंथ लेकर आया था, ओल्ड प्राइमर, एक पुरानी बुक लेकर आया था और उसने उस बुक के एक पन्ने को कोने से अपने थंब से पकड़ रखा था, ठीक है। And he held it open on the knee, ठीक है, उसने उसको अपने घुंटे घुटने पे रख रखा था। और उसने क्या कहते क्या किया था बेटा, great spectacle lying across the pages, और अपने जो होजर था ना बेटा उसने अपने चश्मे को निकाल के उस बुक्स के ऊपर रख रखा था। कह रहा है जब मैं इन सब चीज़ों को देख रहा था, while I was wondering about it all, ठीक है, एम एम एल ने क्या किया, अपने चेयर को माउंट किया। माउंट का मतलब होता है बेटा खिसकाना, ठीक है ना। तो एम एम एल अपनी चेयर पे बैठे हुए थे, उन्होंने अपने चेयर को खिसकाया और वो खड़े हुए और बहुत ही जेंटल टोन में कहते हैं कि माय चिल्ड्रन, मेरे प्यारे बच्चों, आज मैं आपको आखिरी बार पढ़ाने के लिए जा रहा हूँ, ये आपकी आखिरी क्लास है, ठीक है, जो मैं आपको देने जा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि जैसा कि आप सभी को पता है कि बर्लिन से एक नोटिस आया है। बेटा Berlin is a part of German, याद रखना, ठीक है ना, Berlin is a part of German. तो बेटा अगर मैं इनडायरेक्टली बोलूँ तो जर्मन से एक ऑर्डर आया है कि अब से क्या कहते हैं एल्सेस एंड लोरेन के स्कूल में फ्रेंच लैंग्वेज नहीं पढ़ाई जाएगी, अब से सिर्फ क्या पढ़ाई जाएगी, जर्मन पढ़ाई जाएगी, और आपके जो नए मास्टर है वो कल से आना चालू कर देंगे। इसीलिए ये आपका आज लास्ट लेसन है। I want you to be more attentive, इसलिए मैं चाहता हूँ कि सारे बच्चे ध्यान लगा के मेरी बात को सुने, ठीक है। अब बेटा ये बात तो उसके टीचर ने बोली, और जैसे ही ये बात क्या कहते हैं हमारा फ्रांस सुनता है, वो क्या कहता है, oh what a thunder clap, these words were to me. अरे ठीक है बेटा, थंडर क्लैप का मतलब क्या होता है, कोई बात जो क्या कहते हैं शॉकिंग हो या जिस पे आप बिलीव नहीं कर सकते। अगर मैं इसका सही मीनिंग बताऊं तो कोई बात जो बिजली की तरह हमारे ऊपर गिरती है। तो कहता है कि ना भैया जैसे ही उसने ये वर्ड बोला ना कि this is the last lesson I shall give you, भैया मैं पूरी तरीके से शॉक्ड हो गया था कि उस बंदे ने क्या बोला, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा था कि ऐसे कैसे हो सकता है। कह रहा ठीक है, डैट वाज, ठीक है, that was what they had put up. और, और फिर कहता ओ अब समझ में आया कि वो मनहूस बात कौन सी थी। बेटा रैचिस का मतलब क्या होता है, मनहूस। वो मनहूस बात कौन सी थी जो क्या कहते हैं बुलेटिन बोर्ड पे लगा हुआ था, इसीलिए वहाँ पे इतनी ज़्यादा भीड़ लगी हुई थी और इसीलिए उस डॉक्टर ने मुझे कहा था कि आराम से जाओ, आज तुम्हें एम एम एल कुछ भी नहीं बोलेंगे। फिर मैंने क्या कहते हैं अपने आप से बात करना स्टार्ट कर दिया, my last lesson, my last French lesson, oh ah I hardly knew how to write. अरे अरे अभी अभी तो मैंने क्या कहते हैं पढ़ना लिखना स्टार्ट किया है, अभी तो मैंने फ्रेंच लैंग्वेज सीखना स्टार्ट किया है। I must stop there, क्या मैं अभी रुक जाऊँ? ना ना ना, oh sorry, I was not learning my lesson for not seeking birds eggs. ओ कितने दुख की बात है ना कि जब एम एम एल मुझे पढ़ाते थे तो मैं क्या किया करता था, एग्स इकट्ठे किया करता था, बर्ड्स के एग इकट्ठे किया करता था, झूलों पे झूला करता था, ठीक है। माय बुक्स, और ये जो किताबें मुझे क्या कहते हैं बिल्कुल नॉनसेंस लगती थी, बिल्कुल बेकार लगती थी, जिनको मैं उठा के लाना नहीं चाहता था अपने हाथ में। आज देखो क्या कहते हैं ये सारे ऐसा लग रहा है जैसे कि क्या कहते हैं ये सारी की सारी किताबें मेरी क्या बन गई है, दोस्त बन गई है, ठीक है। तो बेटा यहाँ पे जो हमारा जो क्या जो हमारा क्या कहते हैं फ्रांस है बेटा, वो उसको अब गिल्ट फील होता है कि यार ऐसे कैसे हो सकता है, मतलब हमसे हमारी मातृभाषा छीन ली। और बेटा ये चैप्टर का नाम द लास्ट लेसन इसीलिए पड़ा है बेटा क्योंकि इस स्टोरी में हमें ये पता चलेगा कि कोई चीज़ जब आपके पास होती है तो आप उसकी वैल्यू नहीं करते, लेकिन जब आपसे वो चीज़ आपसे छीन ली जाती है तो बेटा आप सोचते हो ओ नो ये ऐसा नहीं होना चाहिए था। तो सेम चीज़ बेटा अब जो फ्रांस है उसको भी गिल्ट फील हो रहा है कि क्या कहते हैं हमसे हमारी क्या छीन ली गई है, मातृभाषा छीन ली गई है। और वो कहता है कि I couldn't give I couldn't give up, अरे नहीं नहीं मैं ऐसे इतने आसान से इतनी आसानी से तो नहीं छोड़ सकता अपनी भाषा को, ठीक है ठीक है। फिर क्या होता है बेटा, I should never see him again, made me forget all about ruler and cranky. बेटा क्रैंकी का मतलब होता है सनकी। और कहता है कि ना फ्रांस कहता है कि जब मैं ये बातें क्या कहते हैं मेरा टीचर बता रहा था ना कि this is the last lesson I shall give you, मैंने उसकी तरफ देखा और मैं वो सारी की सारी चीज़ें भूल गया, उसके क्रैंकी एटीट्यूड को भूल गया। उसने इतने पोलाइटली से, इतने प्यार से, आज इतने प्यार से उसने हमें समझाया, इतने प्यार से उसने बोला कि भैया उसका जो क्रैंकी एटीट्यूड था ना, सनकी वाला एटीट्यूड, वो सब मैं भूल गया। और उसकी तरफ देख के बस एक ही शब्द निकला मेरे मुँह से, पुअर मैन, ठीक है। ओ ठीक है बेटा, पुअर मैन का मतलब गरीब इंसान नहीं है, पुअर मैन का मतलब है ओ कितने दुख की बात है कि ये इंसान जो क्या कहते हैं इतने सालों से यहाँ पे पढ़ा रहा था, ठीक है, और क्योंकि ये बेचारा कल चले जाएगा इसीलिए इसने आज क्या रखी है, एक लास्ट लेसन की क्लास, मतलब एक लास्ट क्लास रखी है। और इसीलिए क्या कहते हैं ये आज का जो दिन था वो संडे की तरह लग रहा था और ये अपनी क्या कहते हैं फाइनेस्ट ड्रेस पहनकर आया था। अब मैं समझ गया कि क्या कहते हैं गाँव के ओल्ड विलेजर क्यों आए हैं। तो बेटा यहाँ से एक क्वेश्चन भी आता है कि गाँव के ओल्ड विलेजर क्यों आए थे, तो उसका क्या कहते हैं आंसर यही है कि ये गाँव के ओल्ड विलेजर बेटा इसलिए आए थे क्योंकि वो एम एम एल को सॉरी कहना चाहते थे that they had not gone to school more, क्योंकि या तो उन्होंने क्या कहते हैं या तो वो कभी स्कूल नहीं आए, उन्होंने अपने बच्चों को टाइम से स्कूल पे नहीं भेजा, या ये बेटा, और दूसरा वो एम एम एल को थैंक यू कहने के लिए आए थे क्योंकि एम एम एल पिछले चालीस सालों से इस स्कूल में पढ़ा रहे थे। और बेटा तीसरा वो अपनी मदर टंग की रिस्पेक्ट करने के लिए आए थे, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं बेटा क्योंकि अब उनसे उनकी मातृभाषा छीन ली गई थी। तो कहता है कि ना while I was thinking of all of this, जब मैं इन सब चीज़ों के बारे में सोच रहा था कि सडनली मेरा नाम आता है, ठीक है, क्योंकि भैया मैंने आपको बताया था ना स्टार्टिंग में कि आज हमारी दो क्लास होने वाली थी, एक पार्टिसिपल्स की और एक हिस्ट्री की। तो भैया, अब भैया जैसे आप लोगों के अंदर एक आदत होती है ना, जब कोई टीचर रिटायरमेंट लेता है और आप लोग सोचते हो भैया आज तो इम्प्रेस कर देना इस टीचर को, आखिरी बार जा रही है, ज़िंदगी भर मेरा नाम याद रखेगी। सेम बेटा हमारा एम एम एल, हमारा जो फ्रांस था बेटा, वो उसने भी यही सोचा था, एम एम एल की आखिरी क्लास है, कोई बात नहीं, आज इतना बढ़िया परफॉर्मेंस दूंगा कि इस बंदे को मेरा नाम ज़िंदगी भर याद रहेगा। तो कहता है कि भैया अब मेरी बारी आ गई थी रिसाइट। रिसाइट का मतलब होता है बेटा सुनाना। अब मेरी बारी आ गई थी सुनाने की, ठीक है। व्हाट, ठीक है, कहता है कि what would I have not given to be able to say the dreadful rule for the participles all through. लेकिन बेटा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया ना कि इसको पार्टिसिपल्स का तो पी भी नहीं आता था, लेकिन क्योंकि अपनी इमेज बचाने के लिए बंदा कहता है कि भैया आज तो मैं इसको पार्टिसिपल्स पूरा सुना दूंगा लाउड एंड क्लियर, ठीक है, बिना एक मिस्टेक किए हुए, ठीक है। लेकिन होता क्या है बेटा, खड़ा होता है और पहली लाइन में ये क्या कर देता है, सब कुछ मिक्सअप कर देता है और कहता है कि भैया पहली लाइन में सब कुछ मिक्सअप हो गया और अब मेरी हार्ट बीट स्टार्ट हो गई, क्या करना, धक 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 धक, ठीक है ना। तो कहता है कि भैया मैं काफ़ी ज़्यादा डरा हुआ था, मुझे लगा कि आप क्या कहते हैं ये बंदा स्टार्ट होगा, एम एम एल मुझे सुनाना स्टार्ट करेगा, लेकिन I was surprise, मैं पूरी तरीके से हैरान हो गया कि इस बंदे ने मुझे एक शब्द नहीं बोला और बड़े ही प्यार से समझाया इसने मुझे कि डियर फ्रांस, लिटिल फ्रांस, तुम्हें बुरा लगा ये मेरे लिए इनफ है, ठीक है, तुम्हें क्या कहते हैं बुरा लगा ये मेरे लिए इनफ है। देखो हर दिन मैं तुम्हें बोलता था पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो, और तुम मुझे क्या कहते थे, I have a plenty of time, we have a plenty of time, sir बहुत टाइम है, आराम से कर लेंगे ना, I will learn it tomorrow, कल पढ़ लूँगा। और देखो कल करते करते आज हम कहाँ पर आ गए, द लास्ट लेसन पे, the great trouble with the L S, ठीक है, एल्सेस। देखो कितनी बड़ी मुसीबत आ गई है एल्सेस के ऊपर, ठीक है। अगर हमने स्टार्टिंग से पढ़ाई की होती तो शायद ये प्रॉब्लम आज नहीं आती, ठीक है ना। लेकिन हमने क्या किया, हमने स्टार्टिंग से अपना सारा काम कल के ऊपर छोड़ दिया और इसीलिए देखो आज कितनी बड़ी मुसीबत हमारे सामने आ गई है, ठीक है। और सो और तुम खुद को क्या कहते हैं फ्रेंचमैन बताते हो, तुम खुद को फ्रेंचमैन बताते हो, जबकि तुम्हें खुद की क्या कहते हैं फ्रेंच लैंग्वेज भी नहीं आती। और सोचो कल को जब यहाँ पे जर्मन के लोग आएंगे तो वो तुम्हारा कितना मजाक उड़ाएंगे कि देखो देखो इस फ्रेंचमैन को देखो। बेटा देखो इसको ना अगर आपको नहीं समझ में आया तो मैं आपको समझाना चाहता हूँ। आप लोग मान लो इंडिया के हो और इंडिया के होने के बावजूद अगर आपको हिंदी लैंग्वेज नहीं आएगी बेटा तो ये हमारे लिए शर्म की बात है, क्योंकि ये हमारी मातृभाषा है। सेम यहाँ पे जो क्या कहते हैं हमारा एम एम एल है बेटा, वो फ्रांस को ये समझाता है कि तुम खुद को फ्रेंचमैन बताते हो और तुम्हें फ्रेंच का एफ भी नहीं आता, तो कल को जब जर्मन के लोग यहाँ पर आएंगे ना तो वो तुम्हारा क्या करेंगे, मजाक उड़ाएंगे, ठीक है। और इवन क्या कहते हैं जो हमारा बेटा क्या कहते हैं एम एम एल टीचर है, वो बताता है कि देखो इसमें तुम्हारी गलती नहीं है, तुमने पढ़ाई की, तुमने पढ़ाई नहीं की, इसमें तुम्हारी गलती नहीं है, इसमें हम तीनों की गलती है। तो तीन लोग कौन कौन है बेटा, एक तो एम एम एल अपने आप को ब्लेम करता है, एक एम एम एल फ्रांस को ब्लेम करता है, एक एम एम एल फ्रांस के पेरेंट्स को ब्लेम करता है, क्योंकि उसके पेरेंट्स बेटा कुछ पैसों के लिए उसको कहाँ भेज दिया करते थे, सौ मील पे भेज दिया करते थे, और वो बेचारा सौ मील पे जाके क्या करता था, लकड़ी वगैरह काटा था, काटता था, ठीक है ना। और दूसरा बेटा हमारे क्या कहते हैं जो टीचर है एम एम एल, वो अपने आप को ब्लेम इसलिए करते हैं क्योंकि वो कहते हैं कि जब कभी क्या कहते हैं मेरा मन नहीं होता था पढ़ाने का या मुझे कहीं जाना होता था तो मैं तुम्हें भेज दिया करता था कि जाओ मेरे पौधों में पानी डाल दो। और तीसरा क्या कहते हैं उसने एम फ्रांस को ब्लेम किया कि भैया तुम क्या कहते हैं, इसमें सबसे बड़ी गलती तुम्हारी है, क्योंकि मैं जब भी तुम्हें कोई काम देता था तो तुम उसको नेक्स्ट डे पे टाल देते थे, या तुम कहते थे कि सर मैं कल कर लूँगा, और कल करते करते आज फाइनली हम कहाँ पर आ गए हैं, द लास्ट लेसन पर आ गए हैं। कहता है कि ना then from one thing to another M M L went on the talk of the French language. अब यहाँ पे बेटा जो आ, हमारा फ्रांस है वो बताता है कि एम एम एल क्या कहते हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छे टीचर्स थे और उनको अपनी मातृभाषा से बहुत प्यार थी, इसीलिए उन्होंने अपनी मातृभाषा की तारीफ़ भी की। उन्होंने पूरी क्लास में मातृभाषा की तारीफ़ कैसे की बेटा, उन्होंने बोला कि क्या कहते हैं जो फ्रेंच लैंग्वेज है ये दुनिया की सबसे ब्यूटीफुल लैंग्वेज है, ठीक है, this is the most beautiful language, ठीक है, one of the beautiful language in the world. और साथ ही साथ उन्होंने बोला कि ये दुनिया की सबसे आसान लैंग्वेज है, द क्लियरेस्ट और सबसे लॉजिकल लैंग्वेज है, जिसको हमें अच्छे से सीख लेनी चाहिए और कभी भी नहीं भूलनी चाहिए। साथ ही साथ उन्होंने बच्चों को ये भी बताया कि जब कभी लोग गुलाम हो जाते हैं, गुलाम के लिए कौन सा वर्ड इस्तेमाल है बेटा यहाँ पे, इंस्लेव्ड, ठीक है, तो जब कभी लोग कभी किसी के गुलाम हो जाते हैं तो जितनी जल्दी क्या कहते हैं वो वहाँ की मातृभाषा को सीख लेंगे, उतनी जल्दी क्या कहते हैं बेटा वो वहाँ से आज़ाद हो जाएंगे। बेटा इसका एक एग्जाम्पल देता हूँ, लाइक क्या कहते हैं आप लोग क्या कहते हैं तीन बिहारियों के बीच में एक पंजाबी फंस गया बेटा, तो वो पंजाबी तब तक अनकंफर्टेबल फील करता रहेगा जब तक उसके जैसा कोई ना आ जाए, ठीक है। Same in the same way तो यहाँ पे जो हमारे एम एम एल है वो भी कहते हैं कि अगर आप कहीं पे भी हो तो जितनी जल्दी आप उस जगह की मातृभाषा को सीख लोगे उतनी जल्दी आप वहाँ पे कंफर्टेबल फील करना स्टार्ट कर दोगे, ठीक है। कहता है कि भैया अब हमारे क्या कहते हैं, ठीक है, हमारी पार्टिसिपल्स की क्लास ख़त्म हो गई थी, ठीक है, अब ओपनिंग ग्रामर एंड रीड, अब हम अपने लेसन्स वगैरह पढ़ रहे थे, ठीक है। मैं काफ़ी ज़्यादा क्या कहते हैं हैरान था ये सारी चीज़ें देख कर, ठीक है। और पता है सबसे, और देखो यहाँ पे ये बच्चा मज़े भी कैसे ले रहा है, कह रहा है कि ना मैं काफ़ी ज़्यादा हैरान था, आज से पहले क्या कहते हैं मुझे कुछ भी समझ में नहीं आता था, ये बंदा क्या पढ़ाता था क्या नहीं पढ़ाता था मुझे कुछ समझ में नहीं आता था, लेकिन आज मुझे एक एक चीज़ काफ़ी अच्छे से समझ में आ रही थी, ठीक है। और आज इस बंदे ने जितना कुछ पढ़ा है ना सब कुछ समझ में आ रहा था। इसकी दो वजह हो सकती है, या तो आज से पहले मैंने कभी इसकी बातों पे इतने अच्छे से ध्यान नहीं दिया होगा, या दूसरा आज से पहले इस बंदे ने कभी इतना अच्छा पढ़ाया नहीं होगा। तो बेटा देख रहे हो यहाँ इस बंदे ने अपने आप को भी ब्लेम कर लिया उस बच्चे ने, और अपने टीचर को भी ब्लेम कर दिया, ठीक है, ठीक है। लेकिन कहता है कि it seemed almost if the poor man wanted to give us, ठीक है, कह रहा है कि ना भैया ये जो एम एम एल जो हमारा टीचर था ना ये जाते जाते भी हमको क्या कहते हैं सब कुछ देना चाहता था, ठीक है। जिस तरीके से क्या कहते हैं हथौड़ी से क्या कहते हैं कील को ठोकते हैं ना, सेम इसके पास जितनी भी नॉलेज थी ये सारी की सारी नॉलेज हमारे दिमाग में ठोक कर जाना चाहता था, ठीक है। कह रहा है कि जैसे ही ग्रामर की क्लास खत्म हुई, अब हमारे क्या कहते हैं राइटिंग थी, ठीक है, एम एम एल क्या कहते हैं हमारे लिए कुछ कॉपीज़ वगैरह लेकर आए थे और उन्होंने वो सारी की कॉपीज़ क्या किया बेटा, मतलब कुछ पेजेस वगैरह वो एम एम एल लेकर आया था, ठीक है, जिस पे ब्यूटीफुल क्या कहते हैं, ब्यूटीफुल क्या कहते हैं लिखा हुआ था, काफ़ी अच्छे तरीके से फ्रांस एल्सेस फ्रांस एल्सेस वगैरह लिखा हुआ था, ठीक है। और वो कहता है कि जो हमारा फ्रांस है वो कहता है कि ना उन्होंने वो पेपर हम सबको दे दिया, क्लास के हर एक बच्चे को दे दिया, और ऐसा लग रहा था कि क्लास में ना क्या कहते हैं झंडा लहरा रहा हो, क्लास में क्या लहरा रहा हो, झंडा, किसका झंडा, फ्रांस का झंडा, इस तरीके से क्या कहते हैं दिख रही थी, ठीक है।
और तो बेटा इसके बाद का ना क्या कहते हैं सेकंड पार्ट में करते हैं, काफ़ी लेंदी हो जाएगी वीडियो, तो यहीं पे छोड़ते हैं, छोटा सा पार्ट बचा हुआ है, ठीक है। एज सुन एज पॉसिबल मैं सेकंड क्या कहते हैं पार्ट में इसको कवर अप कर दूंगा, ठीक है। और सेकंड पार्ट का लिंक क्या कहते हैं डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वीडियो को जितना हो सके लाइक एंड शेयर करो, एंड थैंक यू, ठीक है। और अच्छे से पढ़ाई करो, मस्त रहो, मज़े में रहो। Thanks and all.